Hello friends, A K car facts के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज आपके सामने है इंडिया की मोस्ट सेलिंग और पॉपुलर हैचबैक maruti swift, और ये इसका L X I base variant है। इस गाड़ी में आपको चार वेरिएंट देखने को मिलते हैं, L X I, V X I, Z X I और जेड एक्स आई प्लस। और इस गाड़ी की एक शोरूम प्राइस है पाँच लाख निन्यानवे हज़ार रुपये। और आज मैं हूँ Satyam Motors
Maruti Suzuki Arena के शोरूम होशंगाबाद रोड Bhopal में। तो यहाँ पे गाड़ी आपको लगभग छः लाख सत्तर हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगी।
और अधिक जानकारी के लिए मैंने कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और पूरी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम इस गाड़ी से जुड़ी सभी चीज़ें डिटेल में देखेंगे, तो आप वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर भी कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसके पूरे फ्रंट व्यू की बात करते हैं, तो इस गाड़ी में आपको अड़तीस सौ पैंतालीस एम एम की लेंथ मिल जाती है, जिसकी वजह से इसका रोड प्रेजेंस अच्छा खासा हो जाता है। गाड़ी देखने में तो छोटी सी लगती है, लेकिन इसका लुक देखिए आप, इसका माइलेज देखिए, इसका पूरी रिलायबिलिटी देखिए, जिसकी वजह से ये गाड़ी इतनी ज़्यादा सेल होती है। अच्छा खासा आपको पूरा फ्रंट फेसिया मिल जाता है, बीच में लोगो मिल जाता है, नीचे देखेंगे तो क्रोम की लाइन और चारों ही तरफ आपको ग्रिल मिल जाती है ब्लैक कलर में। पूरा हेडलैम्प यूनिट देखेंगे तो बड़े साइज का है, अंदर आपको लो बीम और हाई बीम के लिए हाइड्रोजन बल्ब दिया गया है और यहीं पे आपको इंडिकेटर मिल जाता है। ये देखने में बड़े साइज का है ना, तो थोड़ा सा मस्कुलर लुक बनाता है। और यहाँ पे आप फॉग लैंप सेट करवा सकते हैं, आपको बेस वेरिएंट में फॉग लैंप नहीं मिलता है, तो अगर आपको ज़रूरत है तो आप कंपनी से सेट करवा सकते हैं मारुति सुजुकी की जेन्युइन एसेसरीज में। उसके बाद आप बोनट एरिया के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको वाइपर और वॉफर मिल जाता है, जो बहुत अच्छी तरह से काम करता है। ये तो हो गया इस गाड़ी के पूरे फ्रंट व्यू की कहानी, जो पूरा ही आपको स्पोर्टी वाला फील कराता है। और साइड से भी अगर आप इस गाड़ी का पूरा व्यू देखेंगे ना, तो आगे का पूरा बोनट एरिया का पोस्चर देखेंगे तो आगे की तरफ झुका हुआ है और ये स्पोर्टी गाड़ी है भी। अगर आप इसका कोई दूसरा कलर देखते हैं जैसे ब्लैक और रेड ना, तो उसमें तो ये गाड़ी बहुत ही ज़्यादा मस्कुलर फील होती है। इसकी अगर हम डायमेंशन की बात करें तो इसमें आपको अड़तीस सौ पैंतालीस एम एम की लेंथ मिल जाती है और सत्रह सौ पैंतीस एम एम इस गाड़ी की विड्थ है। टायर प्रोफाइल की बात करें तो इस गाड़ी में आपको चौदह इंच का टायर मिलता है और अगर आप अगर टॉप एंड वेरिएंट में जाते हैं तो वहाँ पे पंद्रह इंच का मिलता है। यहाँ पे आपको व्हील कवर ये सारी चीज़ें एसेसरीज में लगी हुई हैं। अंदर देखेंगे तो ये आपको सस्पेंशन मिल जाता है और पूरा अगर आप देखेंगे ना तो ट्रैवल भी अच्छा है, जिसकी वजह से इसमें आपको ऊबड़ खाबड़ रास्तों में भी आसानी से ले जा सकते हैं, कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। अगर कहीं आप जाते हैं ना रूरल एरिया पे तो वहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो फेंडर पे इंडिकेटर मिल जाता है, जो आपको बेस वेरिएंट की पहचान है। यहाँ पे आपको बॉडी कलर में ही ओ आर वी एम दिया गया है, ये अच्छी बात है। ओ आर वी एम हाथ से ही फोल्ड और एडजस्ट करना पड़ेगा। उसके बाद आप देखेंगे तो आपको बॉडी कलर में ही डोर हैंडल मिलता है और पीछे वाला अगर आप डोर देखेंगे ना तो थोड़ा सा यूनिक टाइप से ओपन होता है, जो देखने में अच्छा लगता है, थोड़ा सा फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन लगता है। और अगर आप इसका पूरा साइड का व्यू देखेंगे ना तो गाड़ी पूरी तरह से स्पोर्टी फील होती है। पीछे वाले टायर में देखेंगे तो आपको ड्रम ब्रेक मिलता है, आगे वाले में आपको डिस्क ब्रेक मिलता है। चौदह इंच का टायर है, मैंने आपको पहले ही बता दिया। लुक तो ज़बरदस्त है यार इस गाड़ी का, यही वजह है कि इतनी ज़्यादा ये लोगों को पसंद आती है, चाहे यंग एज वाले हों या थोड़ा सा सीनियर सिटीजन हो।
सभी को ये गाड़ी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। पूरा रियर का व्यू देखेंगे ना तो यहाँ से तो आपको फील ही नहीं होगा कि ये बेस वेरिएंट है, क्योंकि पीछे आपको सारी चीज़ें मिल रही हैं जो आपको इसके ऊपर वाले वेरिएंट में भी मिलती है। यहाँ पे आपको क्रोम पे लोगो मिल जाता है। ऊपर देखेंगे तो कोई भी आपको डिफॉगर और वाइपर नहीं मिलता, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे हाई स्टॉप माउंटेन, छोटा सा स्पॉइलर और ऊपर आपको रेगुलर एंटीना मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो swift की वेजिंग है, थोड़ा सा इटैलिक फॉन्ट में देखने में अच्छा लगता है। क्रोम पे पूरा आप टेल लैंप का डिज़ाइन देखेंगे ना तो ये तो बहुत ज़बरदस्त लगता है यार। डी शेप में ये जब ऑन रहता है ना, पूरा एल ई डी में है, अच्छा लगता है। ये तो लुक को इन्हेंस कर देता है। और यहीं पे आपको टर्न इंडिकेटर और रिवर्स पार्किंग वाला लैंप दिया गया है। और उसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको चार अल्ट्रासोनिक वाले पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं जो बहुत ही अच्छी तरह से काम करते हैं। ये तो हो गई इस गाड़ी का पूरा रियर व्यू की कहानी। और यहाँ पे देखेंगे तो आपको फ्यूल टैंक दिया गया है। इस गाड़ी में आपको बस पेट्रोल का वेरिएंट आता है, कोई भी आपको डीजल और सी एन जी नहीं मिलता है। सी एन जी इसके ऊपर वाले वेरिएंट से मिलता है। पीछे का अगर आपको बूट ओपन करना है तो यहाँ पे कुछ भी नहीं मिलता, आपको आगे से ही ओपन करना पड़ेगा लीवर से, ड्राइवर साइड से। तो ये चीज़ें हैं। अब एक बार हम इसका ड्राइवर साइड का डोर ओपन करके आपको बताता हूँ, उसके बाद आपको बूट का भी पूरी कहानी बताऊँगा कि क्या स्पेस मिलता है। पूरा डोर हैंडल देखेंगे तो ब्लैक कलर है, कहीं पे भी आपको कोई दूसरा कलर देखने को नहीं मिलेगा, पूरा आपको ब्लैक मिल रहा है। पूरा स्पोर्टी फील कराता है, जैसे पूरा ही हार्ड प्लास्टिक में है। जैसे यहाँ पे देखेंगे तो आपको ओपनर मिल जाता है ब्लैक कलर में। नीचे आपको ये शीशा हाथ से ही ऊपर नीचे करना पड़ेगा घुमा के। बेस वेरिएंट है यार, और क्या चाहिए आपको, जितनी चीज़ें मिल रही हैं पर्याप्त है। यहाँ पे देखेंगे तो आपको हैंडल मिल जाता है, छोटी मोटी जगह मिल जाती है नीचे, और स्पीकर के लिए जगह मिल जाती है। बेस वेरिएंट में आपको स्पीकर भी नहीं मिलता है, वो भी आप लगवा सकते हैं मारुति सुजुकी की जेन्युइन एसेसरीज में। पूरी सीट देखेंगे तो क्योंकि ये नई गाड़ी है तो बिल्कुल पेटी पैक गाड़ी है, गजब की लग रही है, पूरे कवर किया गया, अच्छा लगता है। जिसको भी ये गाड़ी मिलेगी थोड़ा सा फील आएगा। सीट तो बहुत ज़बरदस्त है यार, और आप जानते हैं कि मारुति सुजुकी की गाड़ियों की सीट बहुत शानदार रहती है। ये सीट कवर आप देखेंगे ना तो ये जेन्युइन एसेसरीज का पार्ट है, ये लगाया गया है। और यहाँ पे देखेंगे तो आप इसकी हाइट एडजस्ट नहीं कर सकते, रिक्लाइन कर सकते हैं। और थाई सपोर्ट देखेंगे तो बहुत अच्छा है, कोई कमी नहीं है। कितनी भी दूरी अगर आप ड्राइव करेंगे ना तो आपको थकावट महसूस नहीं होगी। उसके बाद आप पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन देखेंगे तो ये भी आपको पूरा ही ब्लैक कलर में मिलेगा और गजब का यार स्पोर्टी फील होता है। अगर आप अंदर बैठेंगे ना तो आपको फील आएगा। यहाँ पे आपको ए सी नॉब मिल जाता है, इसको आप एडजस्ट भी कर सकते हैं। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल और हेडलैम्प के लेवल को ऊपर नीचे करने के लिए और अलार्म भी मिल जाता है। नीचे देखेंगे तो ए बी सी पैडल है और यहीं पे आपको बोनट ओपन करने के लिए मिल जाता है। इसको आप थोड़ा सा अपनी तरफ खींच के बोनट ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको मिल जाता है फ्यूल टैंक और बूट को ओपन करने के लिए। एक बार मैं बूट ओपन कर देता हूँ, उसके बाद आपको पीछे पे दिखा दूंगा क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। एक बार मैं गाड़ी के अंदर बैठता हूँ, उसके बाद आपको एक एक करके सारे फीचर्स बताता हूँ कि क्या क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। बेस वेरिएंट है तो आपको ज़्यादा फीचर्स नहीं मिलेंगे। जैसे यहाँ पे देखेंगे तो ये भी एसेसरीज का पार्ट है, पूरी तरह से कवर किया गया है स्टीयरिंग को।
मतलब ये लेदर रैप चढ़ाया गया है, अच्छा लगता है। इसमें आपको कोई भी कंट्रोल नहीं मिलते, जैसे बीच में आपको लोगो मिल जाता है, सराउंडिंग में क्रोम का टच है, देखने में अच्छा लगता है। डीकट टाइप से स्टीयरिंग व्हील है, थोड़ा सा फ्यूचरिस्टिक और ट्रेंडिंग डिजाइन है, अच्छी लगती है ये चीज़ें। इधर देखेंगे तो वाइपर का कंट्रोल है और इधर राइट साइड में देखेंगे तो हेडलैम्प और फॉग लैम्प अगर आप लगवाते हैं तो उसके लिए कंट्रोल दिया गया है यहाँ से। और यहाँ पे आपको की इंसर्ट करने के लिए दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद आपकी नज़र जाएगी इसके क्लस्टर पे। यहाँ पे देखेंगे तो आपको सिंगल मिलता है, इसमें आपको टैकोमीटर नहीं मिलता, सिर्फ स्पीडोमीटर और छोटी सी आपको एम I D मिल जाती है नीचे, जिसमें आपको ये एवरेज वगैरह ये सारी चीज़ें दिखती रहती हैं। अगर इसके एडजस्टमेंट की बात करें तो इसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं और आगे पीछे नहीं कर सकते। बेस वेरिएंट में कोई भी नहीं देता ये चीज़ें, आप समझ लीजिए। उसके बाद आप इसका पूरा बीच का देखेंगे ना सेंटर कंसोल, तो यहाँ पे ऊपर आपको ए सी मिल जाता है। सराउंडिंग में देखेंगे तो ये सिल्वर टाइप का कलर है, अच्छा है। हजार्ड का बटन है, यहाँ पे ये एसेसरीज का ही लगा हुआ है इंफोटेनमेंट सिस्टम, और इसकी म्यूजिक क्वालिटी तो बहुत गजब की है। ये जो एसेसरीज में आपको चीज़ें मिलती हैं ना मारुति की, इसकी क्वालिटी बहुत शानदार रहती है। नीचे आपको मैनुअल ए सी मिल जाता है, यहाँ पे आपको बारह वोल्ट का सॉकेट है, अच्छी बात है। यहाँ पे छोटी मोटी आपको जगह मिल जाती है। उसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे पाँच स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन है। नीचे देखेंगे तो क्रोम का सराउंडिंग में दिया गया है, देखने में अच्छा लगता है। छोटी छोटी चीज़ें जहाँ पे है ना क्रोम या सिल्वर पे, तो चीज़ें अच्छी लगती हैं, उसकी सुंदरता पे चार चांद लगा देती हैं। अंदर का पूरा जो माहौल है ना वो अलग ही हो जाता है, अच्छी लगती है चीज़ें। यहाँ पे देखेंगे तो हैंड ब्रेक है, आपको वो ब्लैक टिप मिलती है, ऊपर आपको मैनुअल ये मिल जाता है, इसको हाथ से एडजस्ट करना पड़ेगा। I R V M cabin light दी गई है और इसकी रोशनी अच्छी खासी है। इधर ड्राइवर साइड में देखेंगे तो आपको कुछ नहीं मिलता, और इधर को ड्राइवर साइड देखेंगे तो वो टिकट होल्डर मिल जाता है, मिरर वगैरह नहीं है। एडजस्टेबल आपको ग्रैब हैंडल मिल रहा है, ये बहुत अच्छी बात है एडजस्टेबल। बाकी गाड़ियों में आपको फिक्स मिलता है बेस वेरिएंट में। ऊपर देखेंगे तो पूरा ही आपको हार्ड प्लास्टिक है, यहाँ पे थोड़ा सा कार्बन टाइप का कलर है, अच्छा लगता है चीज़ें। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको ग्लव बॉक्स मिल जाता है, डिसेंट साइज का है, छोटा मोटा सामान आप इसमें भी रख सकते हैं। उसके बाद आप पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन देखेंगे ना तो अच्छा है यार, कोई कमी नहीं है इतनी ज़्यादा। जैसे ये बेस वेरिएंट है ना तो चीज़ें आपको अच्छी मिल जाती हैं। दो आपको एयरबैग मिल जाते हैं। सेफ्टी की बात करें तो traction control, A B S plus E B D, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और ये जो पूरा डोर ओपन होता है ना तो किसी को चढ़ने और उतरने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। अब एक बार हम इसका पीछे का डोर ओपन करके देखते हैं। जैसे ये भी देखेंगे तो पूरा ही आपको अच्छी तरह से ओपन होता है नाइन्टी डिग्री में। तो जो भी थोड़ा सा एजेड होते हैं, थोड़ा सा सीनियर सिटीजन, तो उनको गाड़ी में उतरने और चढ़ने में दिक्कत नहीं होती। यही वजह है कि ये गाड़ी इतनी ज़्यादा लोगों को पसंद आती है। पीछे की सीट देखेंगे तो बहुत शानदार है, इसमें कोई कमी नहीं है। सीट को आप मतलब पूरा ही फोल्ड करेंगे तो ही पीछे स्पेस बनेगा, नहीं पूरी फोल्ड नहीं होती है। कुशनिंग आपको अच्छी मिल जाती है, कंफर्ट भी अच्छा है। ये आपको एसेसरीज में लगा हुआ है। एक बार मैं अंदर बैठ के आपको प्रैक्टिकल स्पेस बता देता हूँ। जैसे आगे वाली सीट को मैंने पूरा ही पीछे किया हुआ है। उसके बाद आप देखेंगे तो अच्छा खासा आपको लेग रूम मिल रहा है, नी रूम भी अच्छा खासा है और थाई सपोर्ट भी अच्छा मिल जाता है। और अगर आप देखेंगे तो आपको कवर में ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं मैगजीन वगैरह रखने के लिए। तो स्पेस की तो कोई कमी है नहीं। और अगर आप पीछे बैठे हैं तो कुछ इस टाइप से आपको पूरा डैशबोर्ड का डिज़ाइन दिखेगा। जिस जगह में क्रोम के एलिमेंट दिख रहे हैं ना, वो चीज़ें थोड़ा सा ज़्यादा प्रीमियम लगने लगती हैं। स्पेस तो अच्छा खासा है, कोई दिक्कत नहीं। हम पे की बात करें तो वो भी ना के बराबर है, ओके ओके है।
तो ये तो हो गई इस गाड़ी के पूरे अंदर और बाहर की कहानी। अब एक बार हम इसका बूट ओपन करके आपको दिखा देते हैं कि ये क्या स्पेस मिलने वाला है अंदर और क्या चीज़ें मिलने वाली हैं। बूट ओपन करके आप ऊपर देखेंगे तो ये चीज़ें प्रीमियम लगती हैं यार, अच्छी तरह से कवर किया गया है। यही चीज़ें होती हैं जो बेस वेरिएंट में अगर कर देना कंपनी है तो चीज़ें अच्छी लगने लगती हैं। अंदर देखेंगे तो आपको दो सौ अड़सठ लीटर का अच्छा खासा बड़े साइज का बूट स्पेस मिलता है। तीन चार लोग अगर कहीं जा रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं ना, तो उनका सामान पूरा आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और अंदर देखेंगे तो ये बॉक्स रखा हुआ है, क्योंकि यही वाला आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम ये मारुति सुजुकी की जेन्युइन एसेसरीज से लगाया गया है और इसकी म्यूजिक क्वालिटी वगैरह गजब की है, कोई दिक्कत नहीं है। और नीचे देखेंगे तो यहाँ पे स्पेयर व्हील भी दिया गया है, जो बहुत अच्छी बात है। ओवरऑल अगर मैं इसके पूरे बूट स्पेस की बात करूँ ना तो कहीं पे कोई कमी नहीं है, सिर्फ आपको पार्सल ट्रे नहीं मिलता, वो आप लगवा सकते हैं। मारुति सुजुकी की जेन्युइन एसेसरीज में ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। तो ये तो हो गई इस गाड़ी के पूरे अंदर और बाहर की कहानी। अब एक बार हम इसके इंजन की बात कर लेते हैं, इसको बंद कर देते हैं पहले। तो इस गाड़ी में आपको ग्यारह सौ संतानवे सीसी का के सीरीज का dual jet B S six phase two वाला फुली रिफाइंड इंजन मिल जाता है, जो पाँच स्पीड की मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आता है। और इसमें आपको लगभग अठासी बी एच पी की मैक्सिमम पावर और एक सौ तेरह एन एम का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है। और इस इंजन से आपको लगभग तेईस के एम पी एल की माइलेज भी मिल जाती है, जो बहुत शानदार है। और ये गाड़ी आपको लगभग बीस बाईस के एम पी एल का माइलेज तो आराम से निकाल देती है। तो ओवरऑल अगर इस गाड़ी की बात करें तो देखने में बहुत प्यारी लगती है, अंदर अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है, फुली रिफाइंड आपको B S six phase two वाला इंजन मिल जाता है और भरपूर माइलेज मिल जाता है। अगर आप कोई न्यू गाड़ी परचेस करने का प्लान कर रहे हैं तो आप एक बार शोरूम में विजिट करिए और इस गाड़ी की टेस्ट ड्राइव लीजिए, उसके बाद आप पूरा प्लान कीजिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।